पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
Bihar में स्मार्ट प्रीपेड मीटर को लेकर के इन दिनों सियासी घमासान मचा हुआ है। हर तरफ स्मार्ट मीटर को लेकर के चर्चाएँ काफ़ी तेज हो गई हैं। सरकार से लेकर विपक्ष तक के इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं। इसके अलावा आरजेडी ने इसका विरोध ज़बरदस्त तरीके से किया है। आरजेडी इसको लेकर प्रतिरोध मार्च आज से निकालेगी। इसके अलावा आपको बता दें कि स्मार्ट मीटर में जो गड़बड़ियां सामने आ रही हैं उससे निपटने के लिए सरकार ने अब दिशा निर्देश भी देने शुरू कर दिए हैं। आपको बताएं कि स्मार्ट मीटर में कई बार ऐसी समस्याएं हो रही हैं कि रिचार्ज करने के बाद भी बिजली नहीं आ रहा है, तो क्या करें। ऐसे में पटना के सत्तर सत्रह लाख से ज़्यादा कंज्यूमर को क्या फ़ायदा होने वाला है, इसको लेकर के सरकार ने एक नई गाइडलाइन जारी कर दी है। बताया आपको कि लगभग पटना में छः लाख उपभोक्ताओं के यहाँ स्मार्ट प्रीपेड मीटर लग रहा है और इसमें पुश डिवाइस लगेगा, यानी कि बिजली कंपनी ने स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने वाले एजेंसी ईडीएफ को पुश बटन लगाने का आदेश दिया है। बैलेंस समाप्त होने पर बिजली कटती है, लेकिन रिचार्ज करने के बाद बिजली सप्लाई चालू नहीं होती। इसकी शिकायत लगातार बढ़ रही है। इस समस्या से निजात पाने के लिए ग्रामीण इलाकों की तरह शहरी इलाकों के उपभोक्ताओं को यह सुविधा देने की पहल की गई है ताकि रिकनेक्शन की समस्या को दूर किया जा सके। पटना शहर में लगाए जाने वाले स्मार्ट प्रीपेड मीटर में पुश बटन डिवाइस नहीं लगा है। पटना में सत्रह दशमलव सत्तर लाख स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगे हैं। इसमें पटना शहर समेत सभी मुख्यालय में शामिल है, लेकिन इन उपभोक्ताओं द्वारा रिचार्ज किए जाने के बाद भी सप्लाई चालू कराने के लिए बिजली कंपनी का चक्कर लगाना पड़ता है। ऐसी शिकायत रोजाना करीब 15 से 20 प्रतिशत रहती है। इसमें देर से सप्लाई चालू होने, घंटों सप्लाई चालू नहीं होने आदि शामिल है। पुश बटन एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। यह मीटर लगे सिम के नेटवर्क और सर्वर से कनेक्ट करने में मदद करता है। रिचार्ज करने के बाद सप्लाई चालू होने के लिए 20 सेकंड तक बटन दबाना है, बिजली सप्लाई चालू हो जाएगी। Smart meter internet of things IoT technology पर काम करता है। आईओटी का मतलब है कि सारे डिवाइस का नेटवर्क जिसमें डाटा एक्सचेंज करने और कनेक्टिविटी के लिए सेंसर सॉफ्टवेयर और कई टेक्नोलॉजी होती हैं। इंटरनेट इंटरनेट ऑफ थिंग्स से जो भी डिवाइस जुड़ी होती हैं उन्हें कहीं भी रहते हुए कंट्रोल या एनालाइज किया जा सकता है। स्मार्ट मीटर के तीन स्ट्रक्चर हैं, कंट्रोल, डिटेक्शन सर्किट और वाईफाई यूनिट। कंट्रोल का काम कैलकुलेशन और इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना है, यानी कितनी यूनिट बिजली की खपत हुई और कितना बैलेंस बचा हुआ है। थेफ्ट डिटेक्शन सर्किट बना हुआ है कि मीटर में किसी तरह की छेड़छाड़ हुई है या नहीं। अगर छेड़छाड़ पकड़ में आती है तो वेब पेज इसे अपडेट करता है, जोर की आवाज़ आने लगती है, जबकि वाईफाई यूनिट सारी सूचनाओं को इंटरनेट के जरिए अपने मोबाइल पर उपलब्ध कराता है। तो इस प्रकार से जो स्मार्ट प्रीपेड मीटर के उपभोक्ता हैं उनके लिए सरकार ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है, यानी कि रिचार्ज करने के बाद भी अगर आपका स्मार्ट मीटर चालू नहीं होता है तो उसके लिए क्या करना चाहिए, इसको लेकर सरकार ने एक गाइडलाइन जारी की है। अगर आपके मीटर में भी कुछ ऐसी समस्या है तो आप इस व्यवस्था का उपयोग करके अपना बिजली चालू कर सकते हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।